नमस्कास अनाइस न्यूस में स्वागत है आपका इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है तीन बार से सिर्सा गंच के विधायक रह चुके हरी ओम यादव ने अब भातियंदा पार्टी की सदशुता ग्रहण कर ली है भातियंदा पार्टी ज्वाइन कर ली है आपको बता दे कि हाल ही में उनको समाजवादी पार्टी से 6 साल के लिए निश्कासित किया गया था इनका बताया गया था कि पार्टी विरोधी गत्विदियों में लिप्त थे उसी के साथ राम गुपाल यादव के साथ जो इनके बैचारिक मतमेद आ रहे थे वो सारी चीजे सामने आई और इन्होंने भी कई सारी बयानवाजिया करी सनाइज निउस के एक्स्क्लूजिव इंटर्व्यू में इन्होंने ये बात कही थी कि सिर्सा गंज में जब 2017 में फिरोजावाद जिले के अंदर एक भी सीट समाजवादी पार्टी नहीं बचा पाई थी उस वक्त सिर्सा गंज स इनको मिली है और उसी के साथ ये खुद को अपना वहां फेस मानते थे इन्होंने उसी इंटर्व्यू में हमारे इंटर्व्यू में ये बात भी कही थी कि सरकार तो भारती जनता पार्टी की बननी है और कहा था कि हम सिवपाल यादव के साथ हैं वो जिधर जाएंगे जिस पार्टी में जाएंगे हम उसी पार्टी में जाएंगे हर पार्टी के दरवाजे मेरे लिए खुले हुए हैं तो अब ये देखना खास होगा कि क्या कुछ होता है बाकि हमारा ये इंटर्व्यू सुनिए नमस्कार सौगत है आप सभी का सनना इस नियूज में मैं आपके साथ विशाल उत्तर प्रदेश में चुनावी सरगर्मिया तेज हो गई है सभी पार्टी जोड़ तोड में लगी हुई है इसी बीच हमारे साथ मौजूद है सिरसा गंसे विधायक और सपा से निशकासित अ आने वाले हैं तो इस बार आप किस साइड किस पार्टी के साइड करें हैं अब इसकाम फैसला अक्टूबर में करेंगे हम अपनी जनता से फूशेंगे कि हमें नर्दली रणना चाहिए या किसी दल में जाना चाहिए पहली हमारी प्राथम्ता समाजवादी पाइटी है तो बहुत दल हमको और भी दल हैं जो हमें लेने को तैयार हैं टिकट देने को भी तैयार हैं वो हम पनी जनता से पूश के फैसला करेंगे कि हमें किस दल में रहना है कहा जाना है किस दल से चुनाल रणना है या नर्दली रणना है ये जनता जो कहेगी वही हम करेंगे हमार दल जनता दल है आपने भी बात करी कि समाजवादी पार्टी अगर आपको सम्मान कर देगी तो आप जरूर समाजवादी पार्टी में वापसी करेंगे और उनी की टिकट पर चुनाव भी लड़ेंगे तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं और जनता भी जानना चाहती है कि आ आप किस तरीके के सम्मान की बात कर रहें या कोई शर्तर आप रखेंगे सामने समाजवादी पार्टी के आगे देखिए राजनीत में कोई भी समझाता सर्तों से नहीं होता है समझाता दिल से उगा करते हैं और जहां जहां सर्तों से समझाता हुए वो समझाता कभी चले न वार्ट के एग CBD तो हमको लगएगा किई हां समाजवादी P睹 ने हम पर अब भरोशा किया हैं वह हम फरोश पे खरे उतने का फ्रयास करेंगे तो निश्यत है हुव हम असी को शंपान मनते हैं चलिए हम ये मान लेते हैं अगर समाजवादी पार्टी आपको मौकर नहीं देती या अगर आपके बीच और समाजवादी पार्टी के बीच में समझोता नहीं हो पाता तो कौन से ऐसे दल हैं जिनके साथ आप जा सकते हैं कि यह आप भी जानते हैं भारती जनता पाइटी भी देश की बड़ी पाइटी है बहुंजन समाजबादी पाइटी भी राजनीत कर रही है उसका भी हर्वेदानसमा में जनाथ हा रहा है कांग्रेस भी अपनी लडाई लड़ रही है तो बहुत से दल हैं जहां जनता हमारा जो जनता फैसला देगी इस दल के साथ रहेंगे जनता को जिस दल की नीतिया अच्छी लगेंगी जिस दल को पसंद करेगी जनता जिस दल में जनता की आस्ता होगी जनता हमको बता देगी हम उसी दल में चले जाएंगे आपने सबसे पहले बात करी भारती जनता पार्टी की तो भारती जनता पार्टी की 2017 से भी सरकार चल रहे हैं, तो मतलब योगी अधिते नाथ की किन कामों से आप मतलब खुश हैं कि आप भारती जनता पार्टी की तरफ जाने का अपना इरादा ला रहे हैं सामने? कि हमने अभी कोई इरादा बनाया ही नहीं, हमने कहा नहीं, इरादा बनाते हैं तो हम चले जाते हैं, जला पंचायत के चुनावे भी चले जाते हैं, टिकट हमको मिल सकता था, 2019 में भी हम चले जाते हैं, वहां भी हम प्रियास करते हैं, हमें लोकसभा का टिकट हमारे बेटे विजब पताब को मिल सकता था लेकिन यहां प्रयास नहीं किया भी कहीं जाने मन नहीं बनाया हमें कहां घाना हमने पहले कशानुश में 16 में पहले 14 में फैसला किया था कि र समाजवादी पार्टी की मदद करने के लिए तो समाजवादी पार्टी यहां से बुरी तरह हारागी वही हुआ समाज़वादी पार्टी यहाँ नो बोकँ में परिचा डाल पाई, आठ बोकँ में परचा ने डाल पाई हम होते तो नो बोक समाज़वादी पार्टी जीती और जिलापैicer अद्दश भी समाज़वादी पार्टी का जैसे भी पंचायत की वी चुनाव हुए तो भारती जनता पार्टी ने आपी को श्रेदिया कि भारती जनता पार्टी को जिताने में आपी का सबसे बड़ा हात है तो मतलब कहीं ना कहीं समाजबादी पार्टी भी सही है अपनी जगा की भई आप पार्टी के खिलाफ कुछ गती वीदियों में शामिल है इसलिए आप पर इस तरह की कारवाई की जा रही है देखिए इस से पहले हम किसी कित्विती में वो नहीं थे सामिल हमने समाजवादी पाइटी को बनाया है सीचा इस जनपत में हमसे पहले समाजवादी पाइटी जनपत में थी नहीं है जब से हमने राइनी समाजवादी हम नेताजी के साथ गए और नेताजी के साथ हम लोग न संमाजवादी पाइटी करें पर्चा नहीं डाल पाई माधनपर ब्लोक गड़ा पर्चाहस डाल पाई यह गें पर्चाहस बिल से प्रिचाह कि अब है इस स्थार यह से नहीं इस समझवादी पाइटी में तब पांच को विदांसाद साफ β statute लड़ाई में भी निए पार्टी पांच व बियदान समाम आप्स तूब्लक सामाजवादी किस तरह से इस्थिती बिगढ़ती जारी लगाता है तो आपको क्या लगता है कि किन कारणों से समाजवादी पार्टी बैक-फुट पर जाती जारी या फिर किस तरह समाजवादी प क्रिबार्थी में कोई कार्पेंग करता नहीं रहा है समाजबादी पाइटी में सारे लोग नेता हैं जो एक वार राश्ति-अत्री से मिले आता वह पिर कार्फा नेता हो जाता है कि और सेनियर लोगों का अपमान करने लगते हैं लोग जनकी कोई हैस्यद नहीं गली महलों बने ईंटे हैं नेों सब को शाएगा को घ्रश्य मिज्बूत से आगे बढ़तीया जिस सब्लिव में कार करता होते हैं फस बचने बाले फुरी के की वस्ता करने वाले की दुरें समाजवादी पार्टी को खतम करने के लिए प्रोपेसर का लड़का अच्छ है और प्रोपेसर ही सफिसेंट है यहां किसी की जूलत नहीं है समाजवादी पार्टी के अलावा हम बात करते हैं प्रगतिशील समाजवादी पार्टी की शिफपाल जी की यानि मतलब उन पर इस शिप्पाल सिंग यादव प्रदेश के नेता हैं और बड़े नेता हैं और संगठन करता हूं उनसे अच्छा मैं समता हूं किसी दल में कोई नेता नहीं है जो शिप्पाल सिंग यादव जैसा संगठन करता हूं प्रदेश के अद्दच्वीर हैं और मैं समझता हूं समाजब समाजबादी पाइटी की दुर्गती उसी दिन से सुरू हो गई थी जिस दिन से मानी सिप्पाल सिंग या दो समाजबादी पाइटी से अलग हो गया थी और अगर समाजबादी पाइटी में सिप्पाल सिंग से गठमंदन नहीं किया तो समाजबादी पाइटी सत्र यसी सीट पर सिमिट जाएगी इस से आगे नहीं जाएगी और मानी सिफपाल सिंग से अगर समाजवादी पाइटी निकल लिया तो मैं मानता हूं कि समाजवादी पाइटी सरकार बनाने की इस्तिति में तो नहीं रहेगी लेकि सम्मान जने की इस्तिति में सीठे पा जाएगी अगर प्रग्रस्टी समाजवादी पाइटी के साथ हैं आदरी शिप्पाल जी के साथ हैं हम दोनों एक साथ हैं हमारा फैसला भी है कि जहां आदरी शिप्पाल सिंग जी रहेंगे हम वहीं रहेंगे अगर समाजवादी पाइटी उनको मिला लेती है और हमसे अगर परहेज करती है किसी दल में पर दो 우uage का एक साथ और डेक expenses with new operations डेखे सब्सक्रेटory के नीतियों सद्धान शणनेवाले नेता हम लोग ने बहुत कुछ सीखा संगर्स करना हम लोग ने नेताई से सीखा गरीबों की मदद करना हम लोग ने नेताई से सीखा छेत्र की समस्याओं को उठाना उनको हल करना हम लोग ने नेताई से सीखा तो बहुत सी चीज़ें हम लोग आराम नहीं मिल सकता, वहां की जनता की समस्यां का कभी हल नहीं हो सकता, और उपर का नेता करवर हैं और नीचे का नेता ठीक है, इस्थानी स्तर का तो भी वो जनता की समस्यां को हल करता रहेगा, जनता की समस्यां को उठाता रहेगा, जनता की समस्यां की बारे में संगर्स कर लेकिन इस जनपद में मैं समझता हूं कि इस समय हमें कोई ऐसा द्यक्ति नहीं दीख रहा है जो हमारी मुकाबले पर खड़ा हुग अच्छा आपने बात करी जनता की मैंने भी अभी देखा आपने जनता दर्बार लगाया हुआ था काफी आम जनता आपके सामने आई वी थी आप इलाके में और अपने शेतर में किस तरह की समस्या देख रहे हैं लोगों में जो वो आपके पास लेकर क्या आ रहे हैं ? जिए करने चाहते हैं। अगर आप सुबह दस बजे आजागों तो यहां जगे नहीं मिलेगी बैठने को लोगों खड़े रहते हैं, एतनी कुर्षियां आएं, चास्व पान्सव आदमी खटा हो जाता है, तो किता कहां बैठ लेगा, अब इस समय चले जाए किसी नेता के दरवाज़ दो आदमी नही हम उसकी मदद करें, हम नहीं होंगे, तो बियपताब करेंगा, कभी-कभी हम दोनों लोग पूरे दिन मदद करते हैं, उसी से जनता को हम पर भरुशा है, कि यह लोग हमारी मदद करते हैं, चास्व आपने बात करी जनता के भरोसे की, तो जनता का भरोसा तब था जब आप समाजवादी पार्टी से उसकी टिकट पर चुनाव लड़े और उन्होंने आपको समाजवादी पार्टी के रूप में आपको जिताया इस भरोसे में कि आप उनके काम आएंगे लेकिन इस बार आपके पास समाजवादी पार्टी का साथ नहीं है अभी तक फिलाल आगे की रण नीती क्या रहेगी यह आपको या समाजवादी पार्टी कोई पता होगा तो इस बीच आप जनता के मन में कैसे भरोसा दिलाएंगे कि इस बार आप किसी पार्टी का दल या इधर से उधर नहीं होंगे आप देखिए जनता के भ चप्तरपती सबस्वेद अभी मिलने के बाद तो ही जंता कर रहों सपा का ओ जंताने दोनों को नकार क किया हमारी पनीवार के सभिकाषकर कर तैसा तरह पर धारे finest हे ने बीडल्य Videp बलकूनगुगा मदनबुरस एसा नहीं जनता का दल बाद में व्यक्ति पहले है जनता हम पर भरोसा करती है हम अगर जनता भरोसा नहीं तो हमारे कहने से प्रोपेसर के लेड़ेगे को समाजवादी पार्टी से केसे अरा दिया हमारी बात केसे माली जनता ने हम पर भरोसा करती हम मदद करते जनता की यह लोग एस यू में बैठके छेचे महीना जनता के बीच नहीं आते हैं हम 24 गंटे जनता की मदद करते हैं लोग दिल्ली थोड़ी आगे मदद लेने दिल्ली जाएगा आदमी 10,000 रुपया खर्च करेगा और राम को पालों उसके लेड़े के तो दिल्ली चादिना पढ़े रहें मिलेगा भी नहीं अच्छा एक सवाल इस पर की इस बार आप चुनाव में किन मुद्दों के साथ जनता के बीच में जाएंगे यह हम 30 साल से राजनीत कर रहे हैं जनता नेता नेता को जनता पर भरोसा क पर हमारी बात पर हम कहके बदलते नहीं कि जनता को जो हमने आश्रासन दिया तो हमने पूरा किया हैं अब हमारे छेतर में घूमिये कोई व्यक्त यह नहीं कह सकता कि विधाएगी ने बाइदा किया वो पूरा ने किया बाइदे से हम 21 रहें चाहें विकास का वाइदा हो च सब्सक्राइब करें तो लोग हम पर भरोशा करते हैं और हम जिस दल से चुनाव लड़े निरदली ज़लेंगे तो हम भी सिजा से चुनाव जिते हैं मानि सिप्पाल सिंग हैं तो हमारे हमेशना दरवाजे खुले हुए हैं वहां कोई दरवाजे बंद थोड़ी हम लोग साथ ही साथ हैं तो वहां तो को रहा जहां बीजेपी का सवाल तो हम आभी लोग देख रहे हैं बीजेपी में हम कभी रही नहीं बीजेपी की रीती और न और जो भाजबा से अंदर खाने मिले हुए वह तो यह इसलिए निये तो हम व्यासला करेंगा हम माननी सिपाल सींक कहां ठीक रहेगा और यह आपको बता दिया हम भनें बीजेपी गरोद है इसा नहीं बीजेपी का भोरड है लेक्षरकार बीजेपी बनेगे अब इसे समर्थन दे दिया बीजेपी को समर्थन से कारण है बीजेपी के साथ जाती समीकन है इन्होंने जाती समीकन है समाजवादी पाइटी नहीं जोड़ पाया समाजवादी पाइटी के साथ सिर्फ इस समय यादब मुसल्मान है दूसरी कोई जाती नहीं ने के साथ वो अलग है दो परसेंट पांच परसेंट बेक्पद कार करता हूँ बीजेपी के पास बहुत आदात में ब्रहंबट, ठाकुर, बनिया, लोजी, राजपूत, कुसवा, बघेल, कठेरिया, दिवाकर, नाई, प्रिजापती, निसाद, छोटी छोटी जाती है सब बीजेपी के साथ चली गए जाए है और यहां तक यह सपा का सवाल है तो दो जी बोट है और यादा मुसल्मान और मुसल्मान का यह चार्ज जगे भगएगा, ओवी सी के साथ भी जाएगा, कांगरिस के साथ भी जाएगा, बसपा के साथ भी जाएगा, इनके साथ किता रहता सपा के बाद वो भीस बताएगा, यादब भी भगएगा, अगर सिपाल सिंगर किसी दल में चले गए तो 40% याद और सिप्पाल सिंग हमारे साथ चला जागा इस प्रदीश का तो मतलब आपको क्या लगता है कि क्या कमी है या क्या कारणे कि समाजवादी पार्टी दूसरी जाती के साथ अपना नहीं बना पाती है अपना ताल में रेखिए नेता जी पर हर जात को भरूसा था नेता ज है और कुस्वाओं में बहुत बड़ी नेता जोड़ की रख थे कुर्मियों में बैनी परसा जोड़ के रखा हमयशा मुसलमानों में आजम गाजैसे बड़ी नेता जोड़ के रखिते और भगहिलों में इस्थानी इस तर पर यहां संदर से गखह poor practical को बना दिया के लिए अनप्रिया पटेल को बना दिया बिछड़ों में कुर्मी चला जाएगा तो यह सारी हर जात में बीजेपी ने जुड़ के रखा हर जात के लोग एजस्ट कर दिये हैं यहां ऐसा कुछ नहीं है यहां पार्टी में बिचार मन्थन नहीं समाजबादी पार्टी में लिए केवल साड़े इस पर चर्चा होती साड़े तीन से सीट आए समाजबादी पार्टी थे भाईया को मुख्यमंत्री बनेंगे भाईया को मुख्यमंत्री सब मनाना चाहते लेक्र जे लोफर टायप के हैं यह जेव कतरे लोग बलत में टिकिया चोटे बंदिनी मुख्य मुख्रमंत्री जनाधर वाले लोग बनाए गए जनाधार हुए है उनसे जनता जुड़ी हुई है वहिया को मुख्रमंत्री बनाए ग़ंगे जनेvenes कोई जोग कोई भागा परदान हो औन alma Cash जोक्रमंध यहां हो नहीं सकते है कितने लोग हमारे सा废 रहेंगे बक ताने पर कितने लोग भाग जाएंगे हम लोग तो आज भी नहीं भागे निकालने के बाद में चाहते हैं तो हम बिजयब्पताफक तो दूसरार पहले निकाल दियाता ओहम जीकाल ली हम किसी दल में चले जाद या Ky son वही निकाल दिये कहीं नहीं तो हम जाएंगे, लेकिन हम फिर भी कहीं नहीं जाएंगे, इंतिजार जी आ, आस्था थी पाइटी को, बनाया आइस पाइटी को, संगर्स किया, हम लोगों ने खून पसीनिय सेंचा है, तो जो जिस घर को बनाते हैं, उस घर को इतनी जन्नी भारते जन्ता पार्टी, कॉंग्रेस, बस्बा और शिफपाल यादव की पार्टी भी उनमें भी दरवाजे खुले हैं हरियों यादव के लिए, इसके अलावा अगर समाजवादी पार्टी इनको पूरा सम्मान देगी और इनकी शर्तों के साथ इनको उफर देगी, तो य जरूर समाजवादी पार्टी में वापसी करेंगे, सन्ना इस न्यूस के लिए मैं विशाल धन्यवाद